इलेवेंथ चैप्टर की, जो हमारा सेकंड लास्ट चैप्टर है इस किताब का। यहाँ पर आप देखेंगे न्यू एम्पायर्स आएंगे, न्यू किंगडम्स आने वाले हैं। मैंने आपको हमेशा बताया जब एक बड़ा सेंट्रल पावर टूटता है तो वहां से क्या होने वाला है, छोटे छोटे किंगडम्स आने वाले हैं, छोटे छोटे एम्पायर आने वाले हैं। पर यहाँ पर ऐसा नहीं होने वाला। आप देखेंगे मौर्यास के बाद यहाँ पर कहानी बदलने वाली है और एक और नए पावर्स की बात करेंगे हम, जो है गुप्तास। गुप्तास यहाँ से आने वाले हैं और गुप्तास के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। पर्टिकुलरली आप बात करें तो यहाँ शुरू होता है जब हमारा चैप्टर, तो हमसे बात की जाती है कि मगध जो है, जो आज बिहार में है, यहाँ पर किस तरीके से पूरे एम्पायर को मेंटेन किया जा रहा था, ये हमने डिस्कस कर लिया था। ये उसकी टाइमलाइन है, किस तरीके से गुप्तास में सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट राजा थे वो आपको याद रखने, चंद्रगुप्त वन। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट राजा थे उनका नाम था समुद्रगुप्त, और उसके बाद जो इंपॉर्टेंट राजा है उनका नाम है चंद्रगुप्त टू। इवन दो ये गुप्ता एम्पायर की पूरी टाइमलाइन दी है, लेकिन हमारे लिए जितना इंपॉर्टेंट है हम वही याद रखेंगे। इररेलेवेंट इंफॉर्मेशन लेके हम मॉरल आउटरीच में नहीं पड़ेंगे। हमें कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता कि किसने क्या किया, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है हम उसको ही डिस्कस करने वाले हैं। यहां पर आप देखने वाले हैं कि हिस्टोरियंस ने गुप्ता पीरियड के बारे में किस तरीके से बताया कि जो एज ऑफ क्लासिफिकेशन है उसमें आप देखें आर्ट आर्किटेक्चर बहुत ज्यादा बढ़ गया, लिटरेचर भी बढ़ गया, उसके साथ फिलोसफी में भी बहुत सारे चेंजेस आए, फिलोसफिकल एस्टेब्लिशमेंट्स भी बहुत सारी हुई। राजा जो होते थे, राजास की बहुत सारी तारीफें लिखी जाती थी। द राजास और the kings were praised, praises of rajas were called prashasti. प्रशस्ति लिखी जाती थी, बड़े बड़े जो राजा है उनकी प्रशस्ति तारीफें लिखी जाती थी। और ये पूरा जो सिस्टम ऑफ प्रशस्ति है, प्रेजिंग ऑफ द किंग है, ये स्टार्ट होता है आपका गौतमीपुत्र सातकर्णी के टाइम से, और उसके बाद ये फॉलो किया जाता है बहुत ज्यादा हाई लेवल पे गुप्तास के टाइम पे। गुप्तास काफी ज्यादा प्रशस्तियां लिखते हैं, जिसमें समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति है, जिसमें जो विदिशा में जो आयरन पिलर था अशोक का, उसमें लिखी गई थी समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति, उसके बारे में दिया गया है कि किस तरीके से तारीफें लिखी है। समुद्रगुप्त की प्रशस्ति जो हरिसेना ने लिखी थी पोएम के फॉर्म में, उनमें वो लिखते हैं कि ये जो राजा हैं हमारे समुद्रगुप्त, इनके शरीर पर बड़े-बड़े जो वेपन्स हैं, बड़े-बड़े जो तलवार हैं और कुल्हाड़ी है, इनके निशान हैं। इससे समझ में आता है कि उनने कितनी सारी जंगें लड़ी हैं और कितनी सारी लड़ाइयां जीती हैं। इस तरीके की बातें लिखी जाती हैं। और भी बहुत सारी चीजें कि उनकी जो बॉडी है वो काफी चार्मिंग है, उनकी बॉडी पे बहुत सारे मार्क्स है, स्पीयर के, एक्सिस के मार्क्स हैं। इससे समझ में आता है वो कितने पावरफुल है। इस तरीके से उनके वॉरियर्स की तारीफ की जाती है, पोर्ट्स की तारीफ की जाएगी, म्यूजिशियंस की तारीफ की जाएगी कि यहाँ पे हमारे कोर्ट में बहुत बड़े-बड़े म्यूजिशियंस हैं, फोर्ट जो हमारे पोर्ट्स हैं वो भी बहुत ज्यादा है, जो हमारे वॉरियर्स हैं वो एक से एक पावरफुल वॉरियर्स हैं, जो पावरफुल वॉरियर्स की वजह से हमारा जो साम्राज्य है इतना स्ट्रांग है। ये सारी चीजें लिखी जाएंगी और ये अशोक के पिलर पे आपको देखने मिल जाएंगी जो इलाहाबाद में है। यहाँ पर भी आपको कहीं ना कहीं जो समुद्रगुप्त है उसकी प्रशस्ति देखने मिल जाएगी, पढ़ने मिल जाएगी।
ये प्रशस्ति जो है वो जो आपके कोर्ट पोएट्स हैं उनके द्वारा लिखी जाती है, कोर्ट पोएट्स के द्वारा, और कोर्ट पोएट्स ये तारीफें लिखते हैं। और ये प्रशस्ति तमाम राजाओं में चलेगी और यहाँ पे भी चलती है। आप ये देखिए, ये जो आपका फर्स्ट बॉक्स है, फर्स्ट बॉक्स में आप चर्चा करने वाले हैं जो कॉन्क्वेस्ट ऑफ चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त ने कहां कहां पे जीता। फिर उसके बाद आप देखेंगे चंद्रगुप्त के बाद जो उनके बेटे आए समुद्रगुप्त, उनने कितना जीता, और फिर फाइनली आप देखेंगे चंद्रगुप्त टू ने कितना एक्सपेंड किया। तो यहाँ देखिए ये मगध इतना ही कन्फाइंड था, धीरे धीरे समुद्रगुप्त उसको कश्मीर तक लेके जाते हैं और नॉर्थ वेस्टर्न बॉर्डर्स में भी बढ़ाते हैं और साउथ में भी कलिंग और पल्लवा का भी जो आसपास का इलाका है उसको कंट्रोल में ले लेते हैं। फाइनली चंद्रगुप्त टू आएंगे, वो गुजरात और आसपास के इलाकों को भी अपने एम्पायर में सबज्यूम कर लेंगे और इंक्रीज कर लेंगे। इस तरीके से आप समझिए कि जो गुप्ता एम्पायर है धीरे धीरे वो ग्रो करता जा रहा था। हरिसेना ने बहुत सारी चीजें हमें बताई, जैसे कि उन्होंने बात की आर्यवर्त के बारे में, जो नाइन रूलर्स थे आसपास, यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे जो डॉट्स में दिखाया है नाइन रूलर्स को, इनको भी जीत लिया गया समुद्रगुप्त के द्वारा। दक्षिण पथ जो है उसको भी कंट्रोल कर लिया गया समुद्रगुप्त के द्वारा। दक्षिण पथ हमने जब सातवाहनास के बारे में पढ़ा था तब हमने चर्चा की थी कि सातवाहनास उसको कंट्रोल करते थे, और फाइनल फ्यूचर में आप देखेंगे दक्षिण पथ को भी आपके गुप्त डायनेस्टी या गुप्त, गुप्त के जो किंगडम है वो कंट्रोल करेंगे। बारह रूलर्स थे, बारह रूलर्स को भी उन्होंने कंट्रोल कर लिया था, अपने अंडर सबज्यूम कर लिया था, और जो, जो भी इंपॉर्टेंट रूलर्स थे उनको साथ में आप देखेंगे कि जो नेबरिंग एरियाज है, नेबरिंग जो भी इंपॉर्टेंट स्टेट्स थी या फिर किंगडम्स थे, उनको भी अपने अंदर कंट्रोल में ले लिया। चाहे आप बात करें असम, बंगाल, नेपाल, ऐसे संघास जो थे जो नॉर्थ वेस्ट में है उनको भी कंट्रोल में ले लिया। साथ में बहुत सारी जगहों से इनको ट्रिब्यूट्स मिलते थे, ट्रिब्यूट्स और पैसे या फिर गिफ्ट्स इस तरीके के लेके आते थे। साउथ में भी काफी दूर तक समुद्रगुप्त ने जगहों को जीता और उनको वापस छोड़ दिया और वहां से भी उनको ट्रिब्यूट्स मिलते थे। जो आपके कुषाणास हैं, शकास हैं और श्रीलंका, इनने भी कहीं ना कहीं या तो इनने मैट्रिमोनियल अलायंसेस बना लिए या फिर इनने गुप्ता जो गुप्ता पावर है उसके आगे सबमिट कर दिया, उसके आगे हार मान ली, क्योंकि इतने सारे पावरफुल गुप्ता किंग्स थे। चंद्रगुप्त की बात करें, फिर उसके बाद समुद्रगुप्त, उसके बाद चंद्रगुप्त टू, ये इतने सारे पावरफुल किंग्स आए। यहाँ पे समुद्रगुप्त की प्रशस्ति में बात की गई, उनकी माता का नाम कुमार देवी, जो लिच्छवी गण से बिलोंग करती थी, और जो चंद्रगुप्त वन है उनके फादर या महाराजा दी राज का टाइटल लेकर काम करते थे। उसके पहले के जो राजा थे वो सिर्फ महाराज का टाइटल लेते थे, लेकिन इनके जो चंद्रगुप्त है उनने टाइटल लिया आपका महाराजा दी राज का। उसके बाद जो उनके बेटे होते हैं चंद्रगुप्त टू या आपके समुद्रगुप्त के सन, इनके भी इंस्क्रिप्शंस और कॉइन्स में बहुत सारी चीजें इनके बारे में देखने मिलती हैं। किस तरीके से इनने वेस्टर्न इंडिया में इन्वेड किया, साका के रूल को खत्म कर दिया। कालिदास और आर्यभट्ट काफी इंपॉर्टेंट पार्ट थे इनके कोर्ट के, काफी इंपॉर्टेंट मिनिस्टर या फिर काफी इंपॉर्टेंट और टैलेंटेड लोग भी इनके कोर्ट में हुआ करते थे। आर्यभट्ट जिनने शून्य के बारे में बताया, जीरो के बारे में हमें बताया, साथ में इन्हें पाई की वैल्यू भी निकाली। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आर्यभट्ट ने की। कालिदास की आप हम मेघदूतम के बारे में हम बात करेंगे, मेघदूतम है और भी दो तीन ऐसी बड़ी बड़ी जो इनने काव्य लिखे हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे।
फाइनली फिर गुप्ता राज के बाद या गुप्ता रूल के बाद आते हैं हर्षवर्धन या फिर हर्ष। हर्ष का मतलब होता है हैप्पीनेस। हर्ष भी कोशिश करता है कि अपने किंगडम को एक्सपेंड करे और यहाँ पर ये थानेश्वर के एरिया से रूल करता था। थानेश्वर जो आपके कन्नौज के आसपास का इलाका, वहां से रूल करते थे और इनके जो फादर और ब्रदर थे इनकी डेथ हो जाती है, इसीलिए इनके हाथ में कंट्रोल आ जाता है। ये कन्नौज के आसपास के इलाके से रूल करेंगे और ये कोशिश करेंगे कि बंगाल में भी अपना रूल एस्टेब्लिश करें। मगध को जीत लेंगे और बंगाल को ये जीत लेंगे। लेकिन जब ये चालुक्यास जो साउथ में है उनसे लड़ने के लिए जाएंगे तो हार जाते हैं। जो चालुक्यास में एक पोएट थे उन्होंने लिखा था कि Harsha after fighting with Chalukyas was never Harsha, means he was never happy after losing to Pulakeshin two who was a Chalukya king. जैसे ये नर्मदा क्रॉस कर रहे थे और इनने सोचा कि चालुक्य की जो टेरिटरी है वो मेरे कंट्रोल में आ जाए, तब हर्षा को काफी हार का सामना करना पड़ा। साथ में हमें इंस्क्रिप्शंस, कॉइन्स और बायोग्राफी से भी इनके बारे में पता चलता है। जो बाण भट्ट है इन्होंने हर्ष की प्रशस्तियां लिखी। सेकंड चंद्रगुप्त होंगे, समुद्रगुप्त के बेटे, उनको ही कहते थे विक्रमादित्य। तो उनने वो टाइटल विक्रमादित्य अपने नाम के आगे जोड़ दिया था, तो उनका पूरा नाम हो जाता था विक्रमादित्य चंद्रगुप्त टू। ठीक है, तो आप यहां पर देखिए जो कोर्ट पोएट थे बाण भट्ट, यही प्रशस्ति लिखते थे और इन्होंने संस्कृत में हर, हर्ष चरितम भी लिखी है, हर्ष के बारे में उनके पूरी जो लाइफ है उसके बारे में भी लिखा, साथ में उनकी प्रशस्तियां भी लिखी। जो हुनसंग है, जो हुनसंग आपके 600 एडी के आसपास आए थे, ये हर्ष की कोर्ट में आ चुके हैं, हर्ष की कोर्ट में आए थे और ये अपनी रीडिंग्स में, अपने अकाउंट्स में उस चीज को डिस्कस करते हैं। अब हम बात करते हैं पल्लवाज और चालुक्यास की। तो जो पल्लवाज है वो कांचीपुरम के आसपास जो कावेरी डेल्टा है वहां पे कंट्रोल करते थे और जो आपके चालुक्यास है वो कंट्रोल करते थे आपके रायचूर दोआब को। रायचूर दोआब, जो रायचूर दोआब है वो दो रिवर से बन के मिल, मिलके बनता है, एक है कृष्णा, दूसरा गोदावरी। इसको चालुक्यास कंट्रोल करते थे और इनमें अक्सर लड़ाई होती रहती थी, कैट फाइट चलती रहती थी इनकी। चालुक्यास जो है उनका कैपिटल था आई होल, जो कि इंपॉर्टेंट था काफी ट्रेड के लिए, काफी इंपॉर्टेंट सेंटर था और इसमें काफी सुंदर सुंदर मंदिर भी बनाए इन्होंने। पुलकेशन जो है, पुलकेशन टू जिसके बारे में मैंने आपको बताया, हर्षा को हरा दिया था इन्हें, जो हर्ष आपके हैं, हर्षा को जैसे ही हरा दिया था तो काफी इंपॉर्टेंट रूल था इनका, काफी इंपॉर्टेंट रूलर रहे पुलकेशन। इनकी प्रशस्ति लिखी गई रवि कीर्ति के द्वारा। तो आप याद रखिए हमने बात की जब समुद्रगुप्त की तो उसकी हरिसेना ने प्रशस्ति लिखी, जब हमने बात की हर्षा की तो उनकी जो प्रशस्ति लिखी गई वो बाणभट्ट के द्वारा लिखी गई। और यहां पर आप देखेंगे पुलकेशन की जो प्रशस्ति लिखी गई वो लिखी गई रवि कीर्ति के द्वारा। उनको जो किंगडम मिला, किंगडम इनके कंट्रोल में आया अपने अंकल से और इन्हें काफी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस किए वेस्ट और ईस्ट में अपने एक्सपेंशन के लिए, अपने किंगडम को एक्सपेंड, एक्सपेंड करने के लिए, और हर्षवर्धन को हरा दिया। हर्षवर्धन को डेक्कन में एक्सपेंशन करने से रोक दिया और पल्लव किंग ने इनके ऊपर अटैक किया था। ये सारी चीजें हमें याद रखनी है।
और आप देखेंगे चालुक्यास और पल्लवास एक समय आने के बाद ये खत्म हो जाएंगे और उनको रिप्लेस किया जाएगा राष्ट्रकूटास और चोलास के द्वारा, जो यहां से आपकी शुरू हो जाएगी मिडिवियल। मिडिवल यहां से शुरू होती है, जब हम राष्ट्रकूटास और चोलास को डिस्कस करते हैं तो वो मिडिवल आ जाती है। चालुक्यास और पल्लवास के बाद आपकी एंशिएंट खत्म हो जाती है। एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ विलेज में भी आप देखेंगे विलेज यूनिट्स होते थे और विलेज में भी यूनिट्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन थे। जैसे आज के समय हमारे जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस होते हैं उस तरीके से उस टाइम पे भी कुछ बेसिक यूनिट्स होते थे एडमिनिस्ट्रेशन के और लैंड रेवेन्यू जनरेट करने के, वो सारे के बारे में हम बात करते हैं। कुछ नए सिस्टम्स भी ग्रो हो रहे थे जिसमें क्या किया जाता था, जो पावरफुल मैन है उनको ही कंट्रोल दे दिया जाता था। और वो कभी-कभी ऐसा होता था कि सेंटर अगर कमजोर हो जाए, आपका किंग अगर वीक हो जाए, तो वो अपना खुद का किंगडम भी बना लेते थे, एक सेपरेट किंगडम भी एस्टेब्लिश कर लेते थे। ये भी चीजें हो रही थी। जो नया सिस्टम आया इसमें किंग जो है वो पावरफुल मैन का सपोर्ट विन करने की कोशिश करते थे, पावरफुल मैन को अपने साइड में रखने का कोशिश करते थे। कुछ इंपॉर्टेंट जो पोस्टें हैं उनको हेरिडिटरी बना दी। जैसे मैं बात करूं हरिसेना जो है, हरिसेना को बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट दे दी गई थी, चाहे आप जजमेंट की बात करें, जज भी थे वो, साथ में डिप्लोमेटिक काम के लिए भी उनको बुलाया जाता था, डिप्लोमेटिक और नेगोशिएशन, वॉर एंड पीस की ट्रीटीज के लिए उनको बुलाया जाता था। तो इस तरीके से बहुत सारे काम जो है वो करवाए जाते थे, आपके हेरिडिटरी हो गए थे। हरिसेना के बारे में जैसे मैं आपको बता रहा था, जो नायक उनके फादर थे और वो भी एक महादंडा थे, मतलब जो जज करने का काम है या फिर दंड देने का, पनिशमेंट का काम है, वो भी करते थे हरिसेना के फादर, और वही हरिसेना को भी दिया गया। और उसके अलावा एक आदमी को बहुत सारी पोस्ट, बहुत सारे पोर्टफोलियो दे दिए जाते थे। जैसे हरिसेना जो है वो कुमार अमात्य संधि विग्रही, मतलब जो ट्रीटी कराते हैं, और कुमार अमात्य मतलब जो आपके प्रिंस वगैरह को जो आपको नॉलेज इंपार्ट करनी, उस सब के लिए भी हरिसेना को अपॉइंट किया था। मतलब एक आदमी को बहुत सारे काम दिए जाते थे। साथ में लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले किए जाते थे। जो आपका चीफ बैंकर होगा उसको आप नगर श्रेष्ठी कहते थे। Chief banker was called Nagar Shreshthi. जो आपके मर्चेंट्स का हेड होगा, जो कारवान का हेड होने वाला है, उसको आप कहने वाले हैं सर्थवाहा, सार्थवाहा या फिर सार्था। सार्था आप समझिए, सार्था या सारथी से आप समझ लीजिए कैरवान। उसको जो बहाने वाला है या फिर उसको जो चलाने वाला है, उसको जो गाइड करने वाला है, उसको आप सार्था वहा कहेंगे। प्रथम कुलिका, चीफ जो क्राफ्टमैन होने वाला है, हेड क्राफ्टमैन जो होगा, उस्ताद होगा जो, उसको आप कहेंगे चीफ क्राफ्टमैन को प्रथम कुलिका। कुलिका का मतलब होता है क्राफ्टमैन, प्रथम मतलब चीफ। तो आप समझ गए, प्रथम कुलिका मतलब होता है चीफ क्राफ्टमैन। आपको ये याद रखना है, कहीं ना कहीं मैच द कॉलम में या फिर पर्टिकुलर नेम वाइज आपको पूछा जा सकता है ये किससे रिलेटेड है। उसके बाद जो स्क्राइब होते हैं, जो आपके अकाउंट्स वगैरह लिखेंगे या फिर आपके जो भी बायोग्राफीज या जो भी चीजें लिखनी है वो सब लिखा करते थे, उनको आप कायस्थ कहते थे या स्क्राइब्स कहते थे। तो ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लिए। अब हम बात करते हैं आर्मी की। आर्मी स्टैंडिंग और ऑर्गेनाइज थी, जिसमें एलिफेंट्स भी थे, आपके चैरियट्स होंगे, कैवलरी और फुट सोल्जर्स। आप समझ गए होंगे, एलिफेंट है, यहाँ पे चैरियट है, कैवलरी मतलब जो तीरंदाज है, और आपके ये, ये जो आपके फुट सोल्जर्स हैं ये भी रहने वाले हैं।
अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है, कुछ सामंतास थे। सामंतास का मतलब ये होता है, ये किंग को आर्मी प्रोवाइड करते थे अपनी, जैसे हमने पुलिगार्स के बारे में पढ़ा है उसी तरीके से ये किंग्स को प्रोवाइड करते थे ट्रूप्स जब किंग को जरूरत होती थी तब। सामंत के साथ खासियत ये थी कि अगर किंग पुअर हो, किंग आपका वीक हो जाए, when king becomes weak, उस टाइम पे आप क्या करने वाले हैं, उस टाइम पे सामंत अपना खुद का किंगडम बना लेते थे। ये खासियत थी सामंतास की। They used to form their own kingdom. Getting my point? ये चीजें होती थी। उसके बाद आप देखेंगे कहीं ना कहीं लैंड ग्रांट्स मिलते थे इनको, और रेवेन्यू कलेक्ट करने का भी जो पावर होता था वो इनके पास होता था। जो सोल्जर्स, हॉर्स और वेपन मेंटेन करने, ये पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी, और जैसे ही रूलर वीक होगा तो अपना खुद का इंडिपेंडेंट ये किंगडम बना लेते थे। अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट असेंबलीज की। तो जो असेंबली साउथ में हुआ करती थी, जो लोकल असेंबलीज है उनके बारे में पल्लव इंस्क्रिप्शंस में दिया गया है। उसके बाद बताया गया है किस तरीके से जो मर्चेंट्स हैं या फिर जो लैंड ओनर्स हैं वो रिच और पावरफुल थे और फंक्शंस कैसे किया करते थे। जैसे सभा जो है, सभा पर्टिकुलरली ब्राह्मण जो होते थे, उन जो ब्राह्मण लैंड होल्डर्स हैं उनकी जो असेंबली थी उसको सभा कहलाते थे, और जो नॉन ब्राह्मण असेंबली होती थी उसको उर कहते थे, उर। तो ये आपको याद रखनी है, जो भी फंक्शंस हैं आपके, चाहे इरिगेशन है, एग्रीकल्चर है, रोड्स और टेम्पल्स, ये सारा सभा मैनेज करेगी, और जो उर हैं, जो नॉन ब्राह्मण लैंड ओनर्स हैं, उनकी असेंबली होगी और उनके भी यही फंक्शंस होंगे। साथ में एक और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ मर्चेंट्स थी जिसको आप नगरम कहते थे। तो ये आपको टर्मिनोलॉजीज याद रखनी है। अब हम बात करते हैं कुछ जनरल लाइफ की, किस तरीके की बुक्स लिखी गई। जैसे कालिदास, कालिदास ने जो बुक लिखी, कालिदास ने बुक्स में बात की किस तरीके में किंग्स की क्या कोर्ट्स थी, किंग्स जो है उनकी कोर्ट कैसे लगती थी, कोर्ट में कैसी चीजें होती थी, ब्राह्मण जो संस्कृत यूज कर रहे हैं, किंग जो है संस्कृत यूज कर रहे हैं, लेकिन जो आम आदमी है वो प्राकृत में बात कर रहा है, ये बताया गया है। अब विज्ञान शकुंतलम करके एक स्टोरी है दुष्यंत और शकुंतला की, उसके बारे में भी कालिदास ने लिखा है। फाहिन ने भी लिखा इसके बारे में, अनटचेबिलिटी के बारे में, उनकी कितनी बुरी स्थिति थी उसके बारे में लिखा। उनके बारे में लिखा गया कि अगर ये सिटी है तो सिटी के बाहर उनको रहना पड़ता था और साथ में कुछ बजाते हुए आना पड़ता था ताकि लोगों को पता चल जाए कि ये एंटर कर रहे हैं। बाणभट्ट ने भी कहीं ना कहीं डिस्क्रिप्शन दिया आपके इक्विपमेंट्स के बारे में, चाहे वेपन्स हैं, पॉट्स हैं, फर्नीचर्स हैं, गोल्ड है, फुटस्टूल है, ये सारी चीजें जो भी आर्मी ले जाया करती थी जब भी लड़ाई पर जाते थे, किंग के लिए जो भी आर्मी ले जाया करती थी उसके बारे में बात की गई है। खाने के सामान, फर्नीचर, सोना, चांदी, हर चीज ले जाया जाया करती थी, म्यूजिशियंस ले जाया करते थे एंटरटेनमेंट के लिए किंग के। जो विलेजर्स हैं वो आते थे खाना वगैरह, चाहे आपकी जैगरी की बात करें, जैगरी है या कर्ड है, ये सारी चीजें लेकर आया करते थे।
उसके बाद आप बात करें तो जब आर्मी वहां से छोड़ के जाती थी तो पूरा जो विलेज है उसको तहस नहस कर देती थी, क्योंकि आप समझिए जब इतने सारे लोग, इतनी बड़ी तादाद में लोग आने वाले हैं तो वो जो इकोनॉमी है वो खत्म हो जाएगी विलेज की, क्योंकि वहां पे बिजनेस तो हो नहीं पाएगा उस पर्टिकुलर टाइम में। साथ में जो भी उनके रिसोर्सेज हैं उसको आर्मी कंज्यूम करने, कर लेने वाली है। फिर आप देखने वाले हैं बैकग्राउंड में इंटरनेशनल बात करूं मैं तो अरेबियन डेजर्ट में एक पर्टिकुलर ट्राइब जिनको हम बिडोन कहते हैं, बिडोइन, बिदोइन कहते हैं साथ सही मायने में, और ये आपके जो प्रॉफिट मोहम्मद हैं ये भी इसी ट्राइब से बिलोंग करते हैं। यहां पर आप ये देखने वाले हैं कि यहां से शुरू होता है आपका इस्लाम। इस्लाम का जो ओरिजिन है वो यहीं से शुरू होगा और इसी ड्यूरेशन में शुरू होने वाला है, क्योंकि ये शुरू में ट्राइब्स में बटा हुआ था पूरा अरब, लेकिन 600 एडी के आसपास आने वो धीरे-धीरे एक साथ होने लगेंगी। इस्लाम का ओरिजिन होगा जहां पे बात की जाएगी इक्वालिटी की और यूनिटी की। ये बात किया जाएगा कि हर आदमी, हर इंसान बराबर है और ये सारी चीजें जो एक है और अल्लाह के द्वारा बनाई गई हैं। और ये पूरा जो रिलीजन है वो बहुत ही जल्दी 100 साल के अंदर अंदर आप देखेंगे ये अफ्रीका, स्पेन और ईरान में पहुंच जाएगा और इंडिया में भी पहुंच जाएगा। जो अरब सेलर्स है वो ये चीज जैसे ही सिंध को कॉन्कर करेंगे उसके बाद आप देखेंगे इस्लाम जो है वो अरब में भी एक्सपेंड होने वाला है। हमने यहाँ पे बात की गुप्तास की, फिर हर्षा की, हर्षा के बाद हमने बात की है सबकी प्रशस्ति की, चाहे आप हरिसेना की बात करें या फिर आप बाणभट्ट की बात करें, या फिर हमने यहाँ पे बात की है आपके पल्लवास की, चालुक्यास की, फिर राष्ट्रकूटास कैसे आ जाएंगे इसके बारे में बात की मैंने। मैंने बात की यहाँ पर सभा की, उर की, जो एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह में काम आने वाले हैं। यहाँ पर हमने इस्लाम का ओरिजिन के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कशन किया है, ट्रैवलर्स के बारे में भी देखा है कि ट्रैवलर्स ने जो भी चर्चा की थी, लाइफस्टाइल कैसी होने वाली है उसके बारे में, ये सारी हमने डिस्कशन किए।